बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ Kashmiri Style Damin Yakhni की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसे ट्राइप भी कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें इन्हें साफ़ करना है। यहाँ पर मैंने डेढ़ के जी डेमिन ली है, यानी ट्राइप, और यहाँ पर मैंने पानी लिया है एक खुले से बर्तन में जो उबल रहा है। अब मैं गैस की फ्लेम को ऑफ़ करूँगी और इस उबलते हुए पानी में ये जो डेमिन है डालूँगी और इसे बस कुछ सेकंड के लिए हमें रखना है और निकालना है। आप वही पीस डालिएगा जो आपको साफ़ करना है। इससे ये बहुत ही जल्दी साफ़ हो जाएगी। अगर आप बहुत टाइम तक रखेंगे तो ये बहुत मुश्किल होता है इसे साफ़ करना। ये देखिए, इस पीस को हम निकालेंगे और जब तक ये साफ़ होगी तब तक हम दूसरा पीस इस पानी में डाल के रखेंगे और इसे हम अच्छी तरह से साफ़ करेंगे। देखिए, चाकू की हेल्प से हम इसे ऐसे स्क्रेप करेंगे बिल्कुल जेंटली और अच्छी तरह से ये हमें साफ़ करनी है और सारे पीसेस हम ऐसे ही साफ़ करके रख देंगे। ये देखिए, सारे पीसेस हमने साफ़ करके रख दिए हैं। आप देख सकते हैं ये कितनी साफ़ हमने की है। अब हमें ये खुले पानी में अच्छी तरह से तीन से चार बार धोनी है। ये देखिए, और अब मैं इसमें दो टेबलस्पून नमक डालूंगी और अच्छी तरह से मिक्स करके 10 से 15 मिनट रखूंगी। इससे ये बहुत ही अच्छी तरह से क्लीन हो जाएंगी और उसके बाद अच्छी तरह से दो से तीन बार खुले पानी में धोएंगे। ये देखिए, मैंने ये अच्छी तरह से धो के रख दी है और यहाँ पर खुले से बर्तन में मैंने पानी लिया है जो उबल रहा है और अब मैं इसमें ये डेमिन जो है डालूंगी और इसे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे इसी में, यानी अच्छी तरह से जब ये बॉईल हो जाएगी। अब ये पानी हम फेंक देंगे। अगेन हमें इसे तीन से चार बार धो के रख देना है। ये देखिए, हमने इसे धो के रख दिया है और अब हम इसके पीसेस करेंगे। आपकी अपनी मर्ज़ी है कितने बड़े छोटे करने हैं, आप तक है। ये देखिए, हमने ऐसे इसके पीसेस किए हैं, आप देख सकते हैं, न ज़्यादा बड़े न छोटे। ऐसे ही सारे पीसेस हमने करके रख दिए हैं। और अब मैं इन्हें प्रेशर कुकर में डालूंगी। इसी के साथ मैं इसमें गार्लिक यानी रोहन ऐड करूंगी। आप अगर कूट के गार्लिक ऐड कर रहे हैं तो टू टेबलस्पून ऐड कीजिएगा। मैंने यहाँ साबुत इस्तेमाल किया है। इसी के साथ मैं इसमें तीन लौंग, तीन बड़ी इलायची, पाँच छोटी इलायची और एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का शामिल कर रही हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इंग्रेडिएंट्स दे दूँगी, आप चेक कीजिएगा। इसी के साथ मैं इसमें सौंफ यानी बादियान ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून, सौंठ वन टीस्पून यानी शौंठ और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। अब इसमें मैं तीन गिलास पानी शामिल करूँगी और कुकर का ढक्कन हम बंद करेंगे। दो विसल तक हाई फ्लेम पे पकाएंगे और उसके बाद 10 से 15 मिनट तक स्लो फ्लेम पे, जब तक ये अच्छी तरह से पक ना जाए। इन्हें हमें ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं करना है। अगर ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गई तो खाने में अच्छी नहीं लगेंगी। ये देखिए, दो विसल के बाद मैंने गैस की फ्लेम स्लो कर दी है। तकरीबन 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और गैस की फ्लेम मैंने ऑफ़ कर ली है। सारा प्रेशर जो है हमने रिलीज़ होने दिया है और अब हम ढक्कन खोलेंगे। ये देखिए, अच्छी तरह से ये कुक हो गई है। अब यहाँ पर मैंने एक खुले से बर्तन में एक केजी दही लिया है जिसे हमें फ्राई करना है। बिल्कुल हाई फ्लेम पे इसे हमें कंटिन्यू मिक्स करना है। दही को अच्छी तरह से पहले आपको फेंटना है, उसके बाद फ्राई करना है। अगर आपको लगे दही जो है फटती है उबलने के टाइम आपसे, तो आप इसमें एक अंडा भी शामिल कर सकते हैं, उससे दही फटेगी नहीं। अब देखिए दही जो है उबल रही है और अब हम इसमें ये शामिल करेंगे। अच्छी तरह से सब चीज़ों को हम मिक्स करेंगे और इसे हाई फ्लेम पे हम पकाएंगे। यहाँ पर मैंने एक लार्ज साइज़ का अनियन लिया था यानी प्याज, जिसे मैंने फ्राई किया था। ये देखिए, फ्राई करके मैंने इसे टिश्यू पेपर में निकाला था और ये हम इसमें शामिल कर रहे हैं। इसी के साथ मैं इसमें फोर टेबलस्पून ऑयल ऐड कर रही हूँ, बिल्कुल गरम। और अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करके ढक के पकाएंगे हाई फ्लेम पे, जब तक ये जो ग्रेवी है थोड़ी सी गाढ़ी ना हो जाए। देखिए 10 से 15 मिनट हो गए इसे बिल्कुल हाई फ्लेम पे ढक के पकते हुए। और अब हम इसमें वन टीस्पून सौंफ ऐड करेंगे और वन टीस्पून सूखा पुदीना। ये बिल्कुल आखिर में, इससे इसकी स्मेल भी अच्छी आएगी और यखनी है तो इसमें पुदीना जाएगा ही। अच्छी तरह से मिक्स करके गैस की फ्लेम को करेंगे ऑफ और इसे हम ढक के रखेंगे 10 से 15 मिनट तक। ये देखिए Damne Yakhni तैयार हो गई है और आप देख सकते हैं इसकी जो ग्रेवी है न ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए और न ज़्यादा पतली। और अब हम इसे सर्व करेंगे।
इसे यूजुअली राइस के साथ खाया जाता है, बहुत ही टेस्टी बनती है ये। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो, मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching Kashmiri Zaika.